नमस्कार, मैं मृगेंद्र मिश्रा आज फिर आपके सामने उपस्थित हूँ इन्वेस्टमेंट और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जानकारियों के साथ। कल हम लोगों ने बात की थी कि इन्वेस्टमेंट फील्ड में क्या-क्या पांच पैरामीटर्स होते हैं जब आप किसी प्रोडक्ट को जज करते हैं। वो पांच पैरामीटर्स हम लोगों ने कल देखा था कि कैसे किसी भी Investment प्रोडक्ट को देखते हैं, किस तरह से जज करते हैं और फिर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसमें अपने पोर्टफोलियो को क्रिएट करते हैं। अब पूरे की पूरी यूनिवर्स में Investment products क्या-क्या अवेलेबल है ये जानना जरूरी है। तो आज हम लोग डिस्कस उसी को करेंगे कि Investment products आज के डेट में क्या अवेलेबल है। इसमें मेजोरिटी मैंने उन प्रोडक्ट्स को लिया है जो पॉपुलर हैं अपनी कंट्री में। इसके अलावा भी सर्टेन कुछ और इन्वेस्टमेंट्स की चीज़ें हैं जो पॉपुलर नहीं है या इन्वेस्टमेंट की ग्रेड में उतना सुटेबल नहीं बैठता। तो हम लोग बात करते हैं कि जब Investment products की बात करते हैं तो ब्रॉडली इसको दो कैटेगरीज में बांटते हैं। पहला कैटेगरीज है जो रियल, रियल मीन्स जो हम लोग देखते हैं, जो हम फील कर सकते हैं। इसमें क्या-क्या आता है? कमोडिटीज एंड रियल एस्टेट, कि जहां जब भी हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसके जगह पे हमें कुछ सामान मिलता है या कोई ऐसी चीज मिलती है जो दिख सकती है, जिसे हम फील कर सकते हैं। और दूसरे तरह के एसेट्स होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स, जिसमें कोई सामान नहीं मिलता, हमें कागज मिलता है जिसके अगेंस्ट में, जिसके अगेंस्ट में हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं और जिसको हम लोग फाइनेंशियल एसेट्स बोलते हैं। तो क्या-क्या है ये सारे एसेट्स, हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। हर इंडिविजुअल के रिक्वायरमेंट के हिसाब से, उसके टाइम फ्रेम के हिसाब से सेलेक्ट किया जा सकता है कि किस प्रोडक्ट में इन्वेस्ट किया जाए। मगर सबसे पहले सारे प्रोडक्ट्स के बारे में समझें। एक और बात मैं कहना चाहता हूं कि जब हम बात करते हैं Investment प्रोडक्ट की, तो कोई कहे कि ये प्रोडक्ट रिस्क जीरो है तो वो गलत होगा, क्योंकि हर Investment प्रोडक्ट में हमारी समझ से कुछ न कुछ रिस्क है। रिस्क के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं हर प्रोडक्ट के, उसी तरह से रिटर्न के भी तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, रिटर्न देने की कैपेसिटी भी अलग-अलग हो सकती है। अब जब हम बात करते हैं रियल प्रोडक्ट्स में, उसको दो कैटेगरी में बांटते हैं, रियल एस्टेट एंड कमोडिटीज। तो रियल एस्टेट आप लोग, हम लोग सब जानते हैं कि क्या-क्या है real estate. Properties, properties India में सबसे ज़्यादा क्रेज है इन्वेस्ट करने का, और सच पूछिए तो इंडिया में सबसे ज़्यादा एसेट भी क्रिएट हुआ है तो रियल एस्टेट के माध्यम से। क्या-क्या प्रोडक्ट्स में आते हैं? उसमें लैंड आता है, रेसिडेंशियल प्रॉपर्टीज आती है, कॉमर्शियल आता है। कॉमर्शियल को भी थोड़ा सा जब हम लोग बांटेंगे तो ऑफिस या फिर रिटेल या फिर और बहुत सारी इंटरटेनमेंट एम्यूजमेंट के साधन जो होते हैं उस तरह के रियल एस्टेट्स में होते हैं। ऑफ कोर्स इसका माइनस पॉइंट क्या है कि जब भी आप रियल एस्टेट डील करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ती है। और जो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था उसमें से एक एस्पेक्ट जो लिक्विडिटी के बारे में बात की थी, तो निश्चित रूप से इसमें लिक्विडिटी निश्चित रूप से बहुत ही कम होती है। दूसरा जो सिमिलर है इससे वो है कमोडिटीज़, जिसको हम लोग फील कर सकते हैं। कमोडिटीज़ में पर्टिकुलरली अगर देखेंगे तो गोल्ड, जो कि एक प्रीशियस मेटल है, जहां हम लोगों की, हम लोग की कंट्री में लोगों का क्रेज बहुत ज़्यादा है।
हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किसमें कितना करना चाहिए, आने वाले दिनों में हम लोग डिस्कस करेंगे। मगर गोल्ड एक निश्चित रूप से बहुत बड़ा एसेट है जिसमें लोग इन्वेस्ट करते हैं। इसके अलावा सिल्वर है, अदर मेटल्स भी हैं जैसे कॉपर है, जिंक है, ऑयल है, ऑयल बहुत बड़ा एसेट्स हैं कमोडिटीज़ में। फिर एग्री प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारे एग्रीकल्चर बेस्ड कमोडिटीज़ हैं जिसमें लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, हम आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं, करेक्ट। अब आते हैं रियल फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स। रियल के जगह पे फाइनेंशियल एसेट, जिसमें मैंने कहा कि कोई सामान नहीं मिलता हमें, हमें डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, पेपर्स मिलते हैं। उसमें सबसे पहला होता है करेंसी, यानी कैश, जो कि अपने आप में ही कागज है, राइट। तो करेंसी एक हुआ कि लोग चाहें तो करेंसी, अपने देश की करेंसी, या आज के डेट में इंटरनेशनल करेंसी के रूप में डॉलर का मूल्य है तो डॉलर में इन्वेस्ट करके रख सकते हैं। इसके अलावा बैंक्स एफडी, बैंक में लोग पैसा रखते हैं। गवर्नमेंट डिपॉजिट जैसे पोस्ट ऑफिस के माध्यम से या गवर्नमेंट के डिफरेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के <laughs> रूप में आते हैं, उसमें हम चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। पेंशन, पीएफ, जो पेंशन और पीएफ से रिलेटेड फंड है, जो लॉन्ग टर्म रिटायरमेंट बेनिफिट से रिलेटेड फंड्स हैं, वहां इन्वेस्ट कर सकते हैं। Capital market, Capital market बहुत बड़ा शब्द है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो कि धीरे-धीरे अपने भी देश में काफ़ी पॉपुलर होता जा रहा है, उसमें हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। Capital market में क्या है तो आप लोगों ने शेयर्स के बारे में ज़रूर सुना होगा, शेयर्स हैं, स्टॉक्स हैं, IPO के जरिए आप इन्वेस्ट कर सकते हैं या सेकेंडरी मार्केट के जरिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, इवन प्री IPO में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी एक पॉसिबिलिटी होती है। फिर बॉन्ड है, डिवेंचर्स है, इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के डिपॉजिट्स हैं, उसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। फिर एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जो कि आज के डेट पे बहुत ही बहुत ही बारों में, बहुत जगहों पे आपने सुना होगा म्यूचुअल फंड सही है, म्यूचुअल फंड सही है। तो म्यूचुअल फंड एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा म्यूचुअल फंड से आगे बढ़ें तो Pms है, AIF है, alternate investment, portfolio management services, private equities में इन्वेस्ट कर सकते हैं। एंजल इन्वेस्टर्स, जो यूनिकॉर्न नई नई कंपनीज आ रही हैं, आप चाहें कि उसमें इन्वेस्ट करना तो वो भी पॉसिबिलिटी है एंजल इन्वेस्टर्स के रूप में। हेज फंड के पार्टिस के माध्यम से आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मीन्स इन्वेस्टमेंट के एवेन्यूज बहुत अधिक है, हमारी कैपेसिटी, हमारी रिक्वायरमेंट और हमारे रिस्क लेने की क्षमता के हिसाब से हम अपने लिए प्रोडक्ट्स कोई सा भी चुन सकते हैं। अभी क्या है कि बहुत सारे जो रियल एसेट्स हम लोग बात करते थे, चाहे कमोडिटीज से रिलेटेड एसेट्स की बात करते थे, उसको भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट किया जा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे अभी R I T, R E I T जो रिट्स आए हैं, जो कि रियल एस्टेट ट्रस्ट के माध्यम से कि एक ही प्रॉपर्टीज में कई सारे लोग मिलकर इन्वेस्ट करते हैं और सबको कागज का टुकड़ा मिलता है, किसी को दुकान या जगह नहीं मिलती है, तो वो पॉसिबिलिटी है। गोल्ड, फिजिकल गोल्ड की जगह पे आप चाहें तो एक्सचेंज ट्रेडेड गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, या गवर्नमेंट के गोल्ड बॉन्ड आते हैं, सोवरेन गोल्ड फंड्स आते हैं, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जो कि अब रियल एसेट्स को भी उनको भी फाइनेंशियल एसेट्स में बदला जा रहा है। तो एवेन्यूज बहुत हैं, प्रोडक्ट्स बहुत हैं, मगर हमें किस प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करना है इसकी जानकारी हमें खुद समझनी होगी। और आइडियल तरीका है कि आप अपने Investment professional के साथ बैठिए और हर प्रोडक्ट्स की बारीकियों को समझिए और आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके लिए कौन सा प्रोडक्ट सूटेबल है उसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। हम लोग डिटेल में इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे आने वाले दिनों में। आपके मन में भी कोई प्रश्न हो किसी भी इसके अलावा किसी और प्रोडक्ट्स के बारे में तो भी आप बताएं, तो मैं उसके बारे में भी डिस्कस आप लोग के साथ करूंगा। मेरी इच्छा यही है कि बेसिक जानकारी आपके पास पहुंच जाए, ताकि आप अगर इन्वेस्ट कर चुके हैं तो आपको उसमें मदद मिले, या इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो आपको मदद मिले। मैं फिर से कहूंगा कि अगर हमारी बातें आपको अच्छी लग रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी करें, ताकि आप अगर लाभान्वित हो रहे हैं तो बाकी लोगों को भी इसका बेनिफिट मिल सके। Once again thank you very much, और हम लोग जल्द ही मिलते हैं।